अब अगर आप अपने फ़ोन से व्लॉगिंग करते हो या वीडियोस बनाते हो, तो ऑब्वियसली एक माइक ऐसी चीज़ है जो आपकी वीडियो को और ज़्यादा पावरफुल बनाता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना different type of mics for smartphone के बारे में इस वीडियो में बात की जाए। और हम आउटडोर आए हैं एक पार्क में जब बच्चे खेल रहे हैं, थोड़ा नॉइस है, गाड़ियाँ जा रही हैं, सो that हम एक्चुअल प्रैक्टिकल टेस्ट कर सकें। और यहाँ पे मेरे पास चार डिफरेंट टाइप ऑफ माइक्स हैं। lapel mic है, ऑन कैमरा माइक है, वायरलेस माइक है। So starting from five hundred rupees till thirty five thousand rupees जो माइक आते हैं, देखते हैं कि भाई एक्चुअली कुछ फ़र्क आता है और आपके यूज़ और टाइप के हिसाब से कौन सा माइक आपके लिए सही रहने वाला है। सो, जो पहले टाइप का माइक है वो है lapel mic, और अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो इसी माइक से आ रही है। lapel mic का देखो एक बेनिफिट क्या होता है, सबसे पहला कॉस्ट इफेक्टिव है, काफ़ी सस्ता माइक आ जाता है। जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये सिंको ब्रांड का है, बोया का भी आता है, एक दो और ब्रांड्स हैं, तो सात सौ आठ सौ रुपये के बीच में ये माइक मिल जाता है बहुत ईजिली। और अभी पीछे आप देखोगे क्रिकेट भी खेल रहे हैं, तो वो नॉइस आ रहा है, गाड़ियाँ जा रही हैं, तो उसका आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई नॉइस कैंसलेशन कैसा है, कैसा ऑडियो आ रहा है। और दूसरा जो बेनिफिट आपको इस तरीके का माइक का मिल जाता है वो है केबल की लेंथ। अब अगर आप देखोगे ये ऑलमोस्ट 20-30 फीट तक केबल जा सकती है। अभी आपको ये केबल लटकती हुई दिख जाएगी, तो इसका ये प्लस पॉइंट भी है, बट एक तरीके से माइनस पॉइंट भी बन जाता है। क्यों? अब देखो अभी तो मुझे थोड़ी आदत हो गई है, मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट हूँ, मैं इतनी लंबी केबल लेके चल सकता हूँ, ब्लॉगिंग कर सकता हूँ। बट शुरू में आपको थोड़ा सा लगेगा कि यार केबल लटक रही है, लोग देख रहे हैं, तो थोड़ा अजीब सा लगता है, स्पेशली जब आप बाहर ट्रैवल कर रहे हो। तो इसका प्लस पॉइंट भी है, माइनस पॉइंट भी बन जाता है। अच्छा, तो अभी जो आप ये ऑडियो सुन रहे हो ना विद आसपास की जो भी आवाज़ नॉइस आ रही है, विद ये lapel mic है, तो आपको एक फेयर आइडिया हो जाएगा। और अब मैं इस माइक को हटाता हूँ, देखते हैं कि कुछ फ़र्क आता भी है अगर मैं इतने शॉर्ट डिस्टेंस पे ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और क्या फ़ायदा होता है एक lapel mic का। तो अब मैंने ये माइक हटा दिया, अब जो आप ऑडियो सुन रहे हो डायरेक्ट फ़ोन से रिकॉर्ड हो रही है। अब जितना मुझे लग रहा है ये इस अभी इस सिचुएशन में नॉइज़ को ज़्यादा कैप्चर कर रहा होगा। आप अगर आसपास की आवाज़ सुन सकते हो तो lapel mic का ये फ़ायदा हो जाता है कि माइक जब आपके पास रहता है ना, तो आपका जो ऑडियो आ रहा है वो बेटर कैप्चर होता है और नॉइज़ कम कैप्चर होती है। अब जो सेकंड टाइप का माइक हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं वो है ऑन कैमरा microphone. इस तरीके से अब ये वायरलेस रहता है और इसका बेनिफिट ये है कि पहली तो जो ऑडियो आप सुन रहे हो वो इस microphone से आ रही है, और दूसरा बेनिफिट ये है कि कोई वायर नहीं है बीच में, मैं इसको ईजिली आउटडोर शूट कर सकता हूँ। माइक छोटी सी जगह लेता है, uh, मुझे इतना कॉम्प्लेक्स फील नहीं होना पड़ता कि भाई लोग क्या सोच रहे होंगे, क्या दिखेगा, because बीच में कोई केबल नहीं है। तो एक वायरलेस माइक बन जाता है और ऑडियो में थोड़ी क्लैरिटी आ जाती है। दूसरा चीज़ इसका यहाँ पे एक ये डेड कैट या विंड फोम है। अब इसका एक बेनिफिट क्या मिल जाता है कि अगर हवा चल रही है तो उसको वो अच्छे से ब्लॉक कर देता है, एंड इवन अगर थोड़ा नॉइस है उसको हल्का सा कंप्रेस कर देता है। अब इस तरीके के microphone का ना एक सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि इसका कुछ इंटरनल बैटरी नहीं होता। तो मतलब ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और मुझे ये डर रहा है कि यार माइक की बैटरी ना ख़त्म हो जाए, क्योंकि ये डायरेक्टली फ़ोन से कनेक्टेड है, तो इसका कुछ बैटरी का लोचा नहीं है, तो आप टेंशन फ्री होकर ईजिली वीडियो शूट कर सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं एक बेनिफिट मिल जाता है। दूसरी चीज़, पीछे की साइड यहाँ पे ना three point five M M jack दिया हुआ है।
और इसका मुझे क्या बेनिफिट मिल जाता है कि मैं लाइव मॉनिटर कर सकता हूँ ऑडियो। तो मान लेते हैं आ, मैं अपना फ़ोन कहीं रखा हुआ है इंडोर या कहीं भी, मुझे अगर लाइव चेक करना है कि भाई ऑडियो कैसा आ रहा है, तो वो भी इसमें ईजिली हो सकता है। तो इस माइक के बेनिफिट्स तो काफ़ी हैं, बट एक जो ड्रॉबैक बन जाता है वो ये है कि इस तरीके से अगर मैं अब इस माइक से दूर जाने लग जाऊंगा ना, तो मेरा ऑडियो कम आएगा और नॉइस और ज़्यादा आने लग जाएगी। तो अगर तो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ व्लॉगिंग के लिए, लाइक इस तरीके से अगर मैं फ़ोन पकड़ के चल रहा हूँ, व्लॉगिंग कर रहा हूँ, तब तक ये बहुत बेटर है। बट जैसे ही मैं इसको एक डिस्टेंस पर रख के पीछे जाने लग जाऊँगा तो वहाँ पर कहीं ना कहीं इस माइक का यूज़ नहीं रहेगा। तो अगर आप इस तरीके का सेटअप यूज़ कर रहे हो जहाँ आपको पता है इतना आर्म लेंथ पर डिस्टेंस रहेगा, उसके लिए सही है, अदरवाइज़ लेपल काफ़ी यूज़फुल है। तो अभी जो मैं ऑन कैमरा माइक आपको दिखा रहा था वो एक्चुअली Godox का है, इसका नाम है जीनियस माइक यूसी। बट मेरे पास एक रोड का भी पड़ा है video mic एमी। तो Godox वाला जो माइक है वो चार हज़ार का आता है, रोड वाला सात साढ़े सात हज़ार का है। तो मैं क्या करूँगा, एक बार side by side audio record करता हूँ, स्विच करूँगा और आप लोग बताना अगर आपको दोनों में कुछ एक्चुअल डिफरेंस लग रहा है। अगर नहीं लग रहा तो आप चार हज़ार भी इन्वेस्ट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है डबल अमाउंट रोड में लगाने के लिए। ओके, तो अभी साइड बाय साइड मैं ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो मैं आपको यहाँ आइकन दिखाता रहूँगा कि कब Godox वाले से ऑडियो आ रहा है, कब रोड वाले से आ रहा है। और ये जस्ट एक कुछ कंपैरिजन नहीं है, मैं ये चाहता हूँ कि यार जब कॉस्ट में डबल डिफरेंस है तो एक बार ये देख लेते हैं कि ऑडियो में फ़र्क आ रहा है नहीं आ रहा। अगर ज़्यादा फ़र्क नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि आप डबल अमाउंट एक माइक में लगाओ। आप Godox का है और ये नया लॉन्च हुआ है, एंड the good thing is दोनों में सी टाइप पोर्ट है, लाइटनिंग पोर्ट भी आता है आईफोन के लिए, वो भी यूज़ कर सकते हैं डिपेंडिंग आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हो। या फिर थर्ड टाइप का माइक जो मैं अब डिस्कस करूँगा that is wireless mic. अब जो थर्ड टाइप ऑफ माइक है वो है वायरलेस microphone. इसके बारे में मैंने डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई थी। ये अट्ठाईस सौ तीन हज़ार तक का माइक आ जाता है। और इवन अभी जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ कैमरा पे, ये भी वायरलेस है because बीच में कोई वायर नहीं है। तो मेरे को एक ये रिसीवर मिलता है जो मैं सीधा फ़ोन में लगा दूंगा, तो इस तरीके से ये इसके अंदर लग जाएगा। और इसका बेनिफिट ये है कि इसके अंदर भी कोई बैटरी नहीं है, तो इसको मैं कितना भी टाइम यूज़ कर सकता हूँ। और ये जो ट्रांसमीटर है मुझे दो मिलते हैं, तो इस तरीके से मैं इसको अपने let's suppose यहाँ पे लगा लेते हैं कॉलर पे या कहीं पे भी। तो इसको अब मैं फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ और मैं आपको आउटपुट दिखाता हूँ। तो अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो इसी वायरलेस माइक से आपको आ रहा है। तो अगर मैं इसको इस तरीके से पकड़ लेता हूँ, सबसे पहली चीज़ देखो कुछ वायर नहीं है तो मुझे बेनिफिट मिल जाता है। और दूसरा बेनिफिट ये है कि इस तरीके से अगर अब मैं खड़े होकर पीछे को जा रहा हूँ, ठीक है, मान लेते हैं आप इस तरीके का एक सेटअप बना रहे हो जहाँ एक फ़ोन एक डिस्टेंस पे छोड़ दिया और मैं इस डिस्टेंस पे खड़ा हूँ, अनटिल एंड अनलेस कि फ़ोन कोई चोरी करके भाग जाए, वो उस हिसाब से उस जगह पर आप रहना। और आप देखो मैं इस तरीके से पीछे जाता जाऊँगा और ये मेक श्योर करेगा जो मेरी ऑडियो है वो वैसे ही रहे जो मैं एकदम फ़ोन के जब पास था वैसे ऑडियो आ रहा है। तो ये वायरलेस सिस्टम का ये बेनिफिट मिल जाता है और ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव है, काफ़ी बजट में आ जाता है और इसके अंदर और भी काफ़ी मोड्स हैं, वो आप वीडियो चेक कर लेना। तो एक तो ये ऑप्शन हो गया। एक और ऑप्शन है जो DJI का माइक है, वायरलेस माइक, तो उसको मैं एक बार कनेक्ट करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि उसमें कितना डिफरेंस आता है। अब लास्ट में जो मैं यूज़ कर रहा हूँ this is DJI mic. ये सबसे प्रोफेशनल लाइनअप ऑफ माइक्रोफोन्स है, वायरलेस माइक है, देखो ये कुछ केबल नहीं है।
बट इसका जो प्राइस है that is thirty five thousand. अब ये एक प्रोफेशनल लेवल का माइक है। क्यों? उसका एक रीज़न ये है कि सबसे पहले इसमें इंटरनल रिकॉर्डिंग है। तो मान लेते हैं कि मुझे डाउट है कि यार जो मेरा ट्रांसमीटर है या रिसीवर है उसका कनेक्शन नहीं बन पा रहा है, किसी एक की बैटरी ख़त्म है या मैं सिर्फ यही लेके चल रहा हूँ, तो मैं जैसे रिकॉर्ड का बटन दबाऊँगा इंटरनल रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी और वो उसको एज एन ऑडियो फाइल मैं सी टाइप से लगा के अपने पीसी या लैपटॉप से इजीली कनेक्ट कर सकता हूँ। और इस तरीके से अगर मैं आप देखो पीछे भी जा रहा हूँ डिस्टेंस पे तो मेरा ऑडियो लेवल उतना ही रहेगा। जो मैंने पहले माइक दिखाया जो तीन हज़ार का था और वर्सेस this जो पैंतीस हज़ार का है, टेन टाइम्स द कॉस्ट, तो डिफरेंस यही है, क्वालिटी में हल्का सा डिफरेंस आता है, नॉइज़ कैंसिलेशन में फ़र्क आता है, बट उससे ज़्यादा ये है कि कुछ ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो ताकि आपको वीडियो बार बार ना रिकॉर्ड करना पड़े। सो एज अ बैकअप आपको ऑडियो भी इसके अंदर मिल जाएगा एंड ऑब्वियसली क्वालिटी में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। और एक और बेनिफिट जो मुझे मिल जाता है इस माइक में वो है कि आप यहाँ पे देखोगे डिस्प्ले में आ, मुझे दिख रहा है मेरा लेवल कैसे जा रहा है। तो अभी ग्रीन है तो I am getting an indication कि यार ऑडियो सही जा रहा है, और जैसे ही मैं ज़्यादा आप देखो ऑरेंज रेड आ रहा है तो मुझे एक इंडिकेशन मिल जाता है कि भाई आ, मेरा जो ऑडियो है वो कहीं ना कहीं ओवर जा रहा है, मुझे डिस्टेंस कम करना पड़ेगा या इंटरनली मुझे सेटिंग करनी पड़ेगी। और यहाँ अगर मैं इसको स्वाइप भी करता हूँ इस तरीके से मुझे और काफ़ी मेन्यू में ऑप्शन मिल जाते हैं कि मैं इसका सेंसिटिविटी चेंज कर सकता हूँ और there are many options. इसका भी डिटेल वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाला हुआ है, you can check it out. तो अब मैंने कंपैरिजन के लिए दोनों माइक को साइड बाय साइड लगा लिया, वायरलेस माइक जो है तीन हज़ार वाला और पैंतीस हज़ार वाला DJI का। तो इस तरीके से दोनों का डायरेक्शन सेम है। अगर मैं पीछे जा रहा हूँ, ये जस्ट एक टेस्ट है कि आप देख सको साइड बाय साइड मैं ऑडियो स्विच करता रहूँगा कि भाई नॉइज़ कैंसिलेशन कैसा है और क्या इतने प्राइस के डिफरेंस में एक्चुअली कुछ ऑडियो में फ़र्क आ रहा है, ऑडियो का बेस कैसा है, फ्लैट है, किसमें ज़्यादा बेस आ रहा है, वो चीज़ें को देखने मिलेंगी। एंड इवन अगर मैं डिस्टेंस पे जा रहा हूँ तो भाई किसका कनेक्टिविटी कैसा रह रहा है, तो यहाँ मैं स्विच करता रहूँगा, आप ऊपर देख लेना आइकन आपको ऑडियो का दिख जाएगा। एंड इवन मुझे भी ये खुद देखना था कि यार प्राइस में इतना फ़र्क है तो क्या एक्चुअली ऑडियो में कुछ फ़र्क आता है या नहीं है, ये इस वीडियो के थ्रू आपको भी देखने को मिल जाएगा। तो ये थे कुछ माइक के ऑप्शंस जो मुझे लगा आप अगर फ़ोन से वीडियो शूट करते हो आपको हेल्प करेगा। तो इनके जो लिंक्स होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि मुझे चाहिए था पर्सनली भी देखना था कि यार डिफरेंट बजट में जो अलग अलग टाइप के माइक्स आते हैं फ़ोन के लिए उसमें क्वालिटी में क्या फ़र्क आता है। होपफुली आपको भी वो मैसेज कन्वे हुआ होगा। सो या that's it. ऐसी अगर आपको कुछ और कंपैरिजन चाहिए, कुछ वीडियो चाहिए, कमेंट करके सजेशन दे देना, मुझे कुछ अच्छा टॉपिक लगेगा, I pick that up and उसके ऊपर वीडियो बना देंगे। So that's it, I see you in the next video. तब तक take care and keep clicking.